भारत में कोरोना से बचने के लिए कल पूरे देश में जनता कर्फ्यू रहा। लोग सुवे से ही अपने घरों में रहे और सड़के पूरी तरह से खाली रही। पिये मोदी के आवान पर शाम के पाँच बचते ही चारों तरफ हमें घंटिया थाली बजाने शंक की आवादें आने लगी। चाहे आम आत्मी हो या फिर सलिबिची। हर किसी ले इसमें बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया। बॉलिवूट के भी कई बड़ी सितारे इसमें शामिल होए और सब ने कोरोना फाइटर्स का आभार चताया। ऐसे में मशूर हर्यानवी सिंगर और डांसर सपना चौधरी ने भी कोरोना फाइटर्स को थाली बजा कर ठैंक्स किया। पर इस दोरां सपना चौधरी काफी इमोशन हो गई। उन्होंने एक वीजियो अपने इंस्स्राग्राम अकाउंट पर शेयर किया है। पर शेयर किया है। सपना भी कोरोना फाइटर्स को थांक्स करने के लिए अपने फ्लैट की बालकनी में आई और सब के साथ ताली बजाए। उनकी सुसाइटी की भी सभी बिल्डिंग्स में लोग अपने घरू के बाहर थे और शंक थाली प्लेट और भगवान की घंटी बजा रहे थी। लोगों को एक साथ देख सपना काफी इमोशनल हो गई और फिर तूने लगी। वीडियो को पोस्ट करते होए सपना ने कैप्शन में लिखा बुरे समय में भी कुछ अच्छाईयां होती हैं। गर्व है हमें अपनी एकता और अखंडता पर। सपना चौधरी का ये वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वारल हो रहा है। उनका ये वीडियो उनके फैन्स को खूब पसंदा रहा है। वो सपना की इस वीडियो पर खूब कमेंट कर रहे हैं और साथ भी शेयर भी कर रहे हैं। सपना चौधरी डांसर और सिंगर होने के साथ बीजेपी की कारे करता भी है। कोर्रा वाइरस की दहशत पूरे विश्वर में फैली होई है। प्रधान मंत्री नरेंद्र मूदी के आवान पर बॉलिवोड सेलेप्स री 25 मार्च को जनता करकियों में शामिल होई। शाम पाँच पजे पूरे पाँच मिनट तक सभी सेलेप्स ने ताली, घंटी, शंग और थाली बजाकर कोर्णा फाइटर्स का आभार जताया। कई बॉलिवोड हस्तियां जिसे दिपिका पदकोन, रनवीर सिंग, अमिताब बच्चन, अभिशेक बच्चन, एश्वरे राय बच्चन, चिलपा शेटी, अक्षे कुमार, वरुन धवन के अलावा और भी कई सितारों ने इसमें बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया। इन सबकी वीडियो सुबे से ही आज सोचल मीडिया पर वारल हो रही है। इस समय भारत में कोरोना वाइरस के मामले बढ़ते जा रही है। इसके साथ कई राजियों ने 31 मार्च तक लॉकडाउन की भी घोशना कर दी है।